आसिक जन्विश्वास महारहली में उपस्तेत राष्ट्य जनतादल के राष्ट्य अध्यच अमारे पिता आदन्य श्री लालू पिशाद यादर जी कॉंग्रेस पार्टी के राष्ट अध्यच आदन्य मलिकार जुन खर्गे साहब जी कॉंग्रेस पार्टी के नौजवानों के नेता आदन्य राहूल गांधी जी यूपी के भावी मुख्य मंत्री आदन्य अखलेश यादव जी सीता राम यचुरी साहब जी दिपांकर साहब जी दी राजा जी बहागडबंधन के सभी नेता गन पददिकारी गन कारिकरता गन बिहार के दूर दराज से आई हुए सभी लोगों का आज के कारिकरम में आप लोगों का हाथ जोड़ करके आप सब लोगों का स्वागत करते हैं आप सब लोगों का अभिरंदन करते हैं और बिहार की पावन पस्पस्ट करते हैं माताय बेनों को प्रणाम करते हैं बच्चों को धेर सारा प्रेम और हमारे उम्र के नौजवान भाईयों को यहीं से गले लगाते हैं जहां तक मेरी नज़र जारी है केवल लोग ही लोग नज़र आ रहे लग रहे समुद्र हो चुका है मेदान में तो इतने लाखों लाग दस लाग से ज़ादा लोग आ गए हैं लेकिन सरकों पर पट्टर के कई लोग अभी बाहर फ़से हुए हैं प्रशाशन ने रात बर तंग किया लेकिन फिर भी आप लोगों ने मजबूत इरादे के साथ आप सब लोगे आए तो आप सब लोगों का हम धन्यवाद करते हैं 3500 किलोमेटर हम लोगों ने दस दिन में पुरे बिहार घूमने का काम किया और आप लोगों को हमने आमंत्रन किया था कि आप सब लोग पट्टा चले और इतनी बरी संख्या में आप लोग आए हैं तो आज रिकॉर्ड तूटा है पूरी रेलियों का जो है रिकॉर्ड तूटा है यही गांधी मैदान है यहां राजजितिक रेलिया तो होती थी लेकिन जब तेजश्वी 17 महीने सरकार में था तो नौकरी का भी रेला यही मैदान से एक साथ दो लाख लोगों को हमने नुक्ति पत्र बटवाया था याद है कि नहीं है तो रोजगार मेला भी रोजगार रेली भी हम लोगों ने इस धत्ति पे किया है उसलिए आप सब लोग जो विष्वास के साथ आएं अपने भाई को अपने बेटे को आप्षिरवात देने के लिए इसके लिए आप सब लोगों को हम धन्यवाद देना चाहते हैं आप सब लोग जानते हैं चाचा जी पलड़ गए लेकिन पलड़ गए तो जहां भी रहें सुखी रहें आप लोग तो जानते हैं हम आप से पूछना चाहते हैं सबसे पहली बार आपने किसके मूँ से सुना था दस लाख नोकरी का पक्ता में बिहार में पोश्टर लगवारे हैं नितीश कुमार जी हमारे आदर दिया हैं हमारे चाचा हैं हम उनका आदर करते हैं सम्मान करते हैं बुजूर्ग हो गए हैं लेकिन पोश्टर लगवारे कि गोजगार मतलब नितीश कुमार यह वही नितीश कुमार जी हैं जब 2020 में हमने वादा किया था कि 10 लाख सरकारी नोकरी देगे तो मुक्त मतीजी ने कहा तक कहा से आएगा पैसा अपने बाप के पास से ला करके बेतन बाटेगा और संभाव है सोचो जो सत्रा साल में नहीं हुआ उसी मुख्यमंत्री से उनीक हाटों सत्रा महीनों में हमने इसी मैदान में लगबत पास लाख लोगों को सरकारी नोकरी हम लोगों ने दिलवाने का काम किया महा गडबंधन के साथियों को भी धन्यवाद देते कि भी प्रिच्टिती में भी दू लोगों ने हमारा साथ दिया लेफ्ट की पार्टियां कॉग्रेस पार्टियों ने लेकिन सत्रा महीने में हम लोगों ने कित्ता काम किया जाति अदारित गिन्हा कराई आरक्षन की सीमा पच्छत्र पर्चेंट कराया अती पिछलों भाईयों का हम लोगों ने 24 पर्चेंट बढ़ाया पिछलों भाईयों का बढ़ाया हम लोगों ने दलिक बादरिक भाईयों का बनाया हमने आदिवासी भाईयों का बनाया जो काम अजादी के बाद से अब तक नहीं हुआ था किसी सरकार ने नहीं किया था उस काम को बिहार में हम लोगों ने करके दिखाया केवल सत्रा महीने उमे शिक्षा मित्र हों विकास मित्र हों टोला सेवक हो तान्मी मरकज के लोग हो आंगर मारी हो उन्स सब के मान देखो हम लोगों ने बढ़ाने का काम किया दुगुणा किया ममता आशा का भी फाइल हम कर चुके हैं लेकिन मुक्मांती जी कहीं माईनों चेह रोग करके रख्या ह प्रफाइल नहीं आने देने स्वास विबाग से एक लाग 30,000 का पब्लिक हेल्ट कैटर का फाइल दबार करके रख्ये हैं लेकिन कितना भी दबाएंगे तेजेश्वी खड़ा है आपकी लगाई में आपको आपका अधिकार दिला करके रहेगा तो इस लगाई में साथ है क कि बताइए अगर आप साथ दोगे तो तेजेश्वी मर मिट्टे को तैयार है आपके लिए कुछ लोग कहते रहते हैं कि माई की पार्टी है मुसल्मान यादब की पार्टी है हम कहना चाहते हैं माई के साथ-साथ बाप की भी पार्टी है ये माई बाप की पार्टी है बी से बहुजन ए से अगरा दूसरे ए से आधियाबादी महिला अब बी से पूर यानि बाप यानि माई बाप एक वुज़च की पार्टी है ये और बाई बाप हमारी जन्ता है आप ही हमारी ताकत है आप ही हमारी प्रेड़ना है आप सब लोगों का और शिर्वाद हमेशा आप लोगों का मिलता रहा है उसी ताकत के बदलाद आगे की लड़ाई हम लोग लग लग रहे है तो आप लोगों का साथ है ना विश्वास दि ये का मतलब मोदी जी कुछ भी कहते रहे लेकिन आज येडी का मतलब है आज आज से राइट्स यानि अधिकार जे से जॉब मतलब नोक्रिया और ढ़ी से डेवलेप्मेंट लिग बता विकास यानि अधिकान लोक्रिया विकास लाइज जॉब डिवलेप्मेंट यह है अरजेदी का मतलब बीजेपी के लोग जगा जगा तोर फोर करते रखते हैं इस तिर सरकालों को तोर लिया जाता है अरे कुछ विदाय कि दर से उधर कर दे कोई फोर्क नहीं पढ़ने वाला है लेकिन जनता को कहां से खरी देगे जनता जवाब देगी जवाब दीजे यह ना कुछ लोग दर के कारण कुछ लोग लालच के कारण घुटने तेकते हैं मोदी जी के आगे बागपा के आगे लेकिन मुझे गर्व है अपने पितापाँ कि कितीने बहें से बनी मिम्दा आई कितना भी डराया गया कितना भी कोशिश किया जुकाने का लेकिन हमारे पिता ने जनने का काम किया कभी जुके नहीं कभी डरे नहीं और हम रिश्वाद दिराते हैं जब लालू जी नहीं दरे तो उनका बेटा दरेगा लरेंगे आख्री सास्ताथ ये विचार धाना की लराई है और आप सब लोगों को साथ आना होगा सभी समाजवादी भाईयों को साथ आना होगा कभी राउल जी को ईडी का समन अभी देखे अउत्तर प्रदेश में घर्बंदन हुआ हमारे बड़े भाई को तुरण सीबी आई के लोग आगे अकेले जी को समन भेज दिया हमारे तो पुरे परिवार को समन भेज आई की लेके हम लोग दरने वाले लोग नहीं हैं यह वाफ staat के साथ खड़े राईगे आप साम लोग वशीघ मशीन तो सुनते थे वशीघ मशीनि और हसीज होगा वो बीजेपी में जाता है तो उसका धुराई हो जाता है साफ हो जाता है लेकिन बीजेपी वाशिंग मशीन के साथ-साथ दस्टमिन वाली पार्टी हो गई है कूरा दान हो गया है सब पार्टी का कूरा जाकर के बीजेपी में चला जा रहा है उसलिए ये वाशिंग मशीन के साथ साथ दस्पिर वाली पाती है यहाँ आप जानतें बीजेपी के लोगों ने दो दो उत्मुकमलत्री बनाया एग और एग और फाउल माउट है अना आप शराब बोलता है और दूसरा जो है लाउट माउट है बर बोला है लेकिन आप सब लोगों को बोलेगे कि यह जो उत्मुकमलत्रीजिन को बनाया है जो बर बोले हैं चौदा साल से चुनाओं नहीं लड़े हैं चुनाओं नहीं लड़े और लड़े और जीते हैं तो आजेडी से लड़े हैं और जीते हैं आखरी बार भी अरे हमोरे चाचा तो पंटी मुआते ही है लेकिन सवराज शौरी भी काम नहीं है पाथ पंटी बदल चुके हैं और आज तक चुनाओ नहीं लड़े तो ज्यादा हम लोग क्या के लेकिन मोदी जी आये थे कर यहां क्या बोल करके गए वही जुमला वही आज की बाते जूट प्रचार हम तो शुरू से कहते हैं मोदी जूट बोलने के फैक्टरी है मैंडिफेक्शनर है मोदी जी होल्सुलर के साथ डिस्ट्रिब्यूटर भी है जूट बोलने के आप लोगों पिछले बार चालीस में से उन चालीस MP बीजेपी को चिताया आज य जिलाब में बातपा के लोगों ने क्या किया बताओं मोदी जी ने कोई कारखा ना दिया कोई नौक्रिया दी पलाइन रोता गरी भी बिटता ही क्या महगाई कम की कहां से फिर बियार को विशेश राज का दर्जा देना था वो भी नहीं दे पाएं जरा सवाल किजेगा क्य आप कहते थे दो दो करोर रोजगार देए पदा पदा लाग रुटया ठाता में देगे क्या हुआ इसलिए आने वारे समय में आक लंग करके आप लोग मिरना लीजेगा और वोट देने का काम किजेगा तो आप सब लोगों को ये कहना है कि भासपा के लोग गोबर को भी ग आजर का हलुआ बना करके दे देते हैं परोज देते हैं जूता लोग है ये लोग इसलिए करनाय थे प्रधान मत्री जी बोल रहे थे हमारे पिता के बारे में हमको इंडिरेक्ट बोले कि अपने पिता का नाम क्यों नहीं लेता है अपने पिता का काम क्यों नहीं गिनाता है मोधी जी खोड़ा कान खोल के सुनिये आज इसी ब्यार की धर्टी से हम बोल रहे है कल आपने बोला आज उसका जवाब देने हम आए है चेश्मा साथ कर लिजिये खोल के ये नजारा देखो जन सलाब है मोधी जी जड़ा बताइये 90 अजार करोर का मुनफा यू पीए वन में हुआ था लालओ जी ने इतियासिक काम किया अरस तक रेज़ वे को मुनफा नहीं हुआ ता लालोजी ने 90 अजार करोर का मुनफा बारतियरेल को दिया था थोड़ा आप बतादे आपने दस साल में कितना मुनाफ़ा दिया जंता को दिया रेलवे को दिया या पुल्जी पती को दिया किसको दिया रेलवे का निजी गिरन कर लिया अब बात करते है कि लालू जी ने क्या किया जितना कूली बाई था सब को नोकरी देने काम किया पर्मनेंट करनेगा काम किया आपने कितना कूली भाई को क्या किया जरा वो बता के लिखिए ये तो कुलर लालु जी ने हो कुलर चलवाए कुलर रेलवे में ताकि कुमार भाई सब को रोजगार मिले ये काम किया लालु जी ने आपने क्या किया बिहार में चक्ता करखाना से लेके कई डेल्वे का तीन चार ठाक्री दिया आपके रहते हैं दस सार आपने क्या किया अरे लालू जी मुक्मंदी थे जो देश में कभी नहीं हुआ मालसिक गुलावी से मुक्ती लालू जी ने दिलाया बिहार में सबाज एक नहीं करके दिखाया गरीबों को आवास दिया आज कोई भी गरीब नब्बे के बाद अपना अधिकार के लिए लड़ना जानता है अजी पिछरा लड़ना जानता है दलित लड़ना जानता है अधिवासी लड़ना जानता है अच्चकत भाई लगना जानते अब कोई चपल तो आ देगा अब कोई कुवा का पानी ने पीने देगा अरे अब कुवा का पानी ने द lugना बना लेगा अर जरुआट परे तो उनी लिए लोगन का पानी पिना देगा क्या बात करते हैं ये लोग उसले बातपा के लोग के वर बक्वास बोलते है जूट बोलते है बोलते है परिवारवादी लोग है परिवारवादी लोग है अरे पीछे समराज चोदरी बेठे वे है रामविलाज परस्वान जी के भाई बेठे वे है पारशी कही नेता बीजेपी में परिवारवाद के ल नहीं है तो उसलिए जादा कुछ इन लोगों पर हम नहीं कहिंगे लेकिन मानने नितीश कभार जी यू तन जो लिए है समझे कि अब हमको लगता है कि राज सरकार को इंशोरेंस अब बीमा करा लेना चाहिए अब मोदी जी कल कह रहे थे मोदी की बड़ी मजबूत गारंटी है मोदी की गारंटी मोदी की गारंटी अरे मोदी जी जड़ा हमारे चाचा का गारंटी लेकर दिखाओ क्या हमारे चाचा का गारंटी ले सकता है कोई अरे बताओ कोई ले सकता है कि कहाँ जब चाचा बोल रहते कि अब हम नहीं जाएंगे कहीं अब हम यहीं रहेंगे अजीवर तो मौधिदी हसने लग गये क्यों हस रहते भाई मौधिजी क्यों हस रहते और हमारे चाचा को बारबर ये क्यों बोलना परता है कि हम जो है अब कहीं नहीं जाएंगे मर जाएंगे, मिट जाएंगे मिटी में मिल जाएंगे लेकिन अब हम कहीं नहीं जाएंगे एक गाना सुने है आप लोग जितिक रोशिन का फिल्म का गाना है इधर चला बे, उधर चला इधर चला बे, उधर चला जाने कहां में किधर चला अरे अरे फिसल गया अरे चाचा जी चलिया आप बुजोर गया आपको यहीं से हाजोर तके पदाम लेकिन एक बात ते है जद्यू 2024 में खत्मा हो जाएगे यह मेरा कहना है बताओ सची बात है कि ले जद्यू का कोई भविश है क्या कोई भविश नहीं है आप इधार चलिये उधार चलिये अब आपका कुछ बचबे नहीं करेगा तो आप फिसल जाओगे कहीं के नहीं रहोगे तो उसले आप सब लोगों को यह कहना है एक तरफ इन लोगों का घड़बंधन जो है एक तरफ फिरका प्रस्थ है और उनके साथ मौका प्रस्थ है लोग है एक तरफ फिरका प्रस्थ एक तरफ जो है मौका प्रस्थ लोग है इसलिए आप सब लोगों को जादा कुछ हम नहीं कहेंगे लेकिन आप तेजश्वी से प्यार करते हैं हाथ उठा के बोलो तेजश्वी से प्यार करते हो मेरी एक बात मानोगे हाथ उठा के मेरा एक काम किजेगा कि आप सब लोग गरीबों को जोडने का काम किजे दलित भाईयों को सम्मान दीजे उनके दुख, सुक्वे, पासी पिछडों का, दिवासी भाईयों का, अब चक्यक भाईयों का, भागिधार बनोगे, बताओ, हाथ उटा के बताओ, बनोगे ना, तो हम जादा कुछ नहीं कहेंगे, अब आप लोगों कोई काम करना परेगा, काम किजेगा ना, हम भी साथ रहे साथ साथ मिलके काम करेंगे, तो जादा कुछ ना कहते हुए, सभी हमारे वरिश देता, सब लोग यहाँ है, राहुल जी है, अखले जी है, खर्गे साहब है, दीराजा साहब, यह चुरी जी, दिपावकर जी, लालु जी, आप लोगों के सबच बात रखेंगे, तो अमनी सेरो धन्यवाद देते हुए, अपनी बात को विणाम देते है, मेरे साथ दाना लगा करके, हम अपनी बात को सबाब करेंगे, हम बोलेगे, भाजपा भगाओ, दोनों हाथ उठा के बोलिएगा, भाजपा भगाओ, भाजपा भगाओ, भाजपा भगाओ, भाजपा भगाओ प्यार की जन्ता जन्दा बाद जन्दा बाद जन्दा बाद बहुत बहुत धन्यवाद सभी पार्टी के कारेकर्टाओं को महागट बंदन के साथियों को इतने कम सबे में आप सब लोगों ने आयो जन्द किया सभी कारेकर्टाओं को पदादिक्तारियों को, विदाइकों को, M.P.O. को, सब को हम धन्यवाद देते हैं इस्रैली के सफलता के लिए, जै हिर, जै बिहार मैं माननिया नेता प्रतिपक्स मैं माननिया नेता प्रतिपक्स